जस्ट आफ्टर ट्वेल्थ के बाद अगर आप अपना करियर computer की फील्ड्स में बनाना चाहते हैं और वहां पे भी आप अपने लिए WebDevelopment का कोर्स चुनते हैं, जी हाँ, WebDevelopment एक बहुत ही बेहतरीन करियर ऑप्शन है computer की फील्ड में जस्ट आफ्टर ट्वेल्थ के बाद। लेकिन आपने अगर अपने लिए WebDevelopment का कोर्स चुना है तो उसके साथ साथ में कैसे आप इस फील्ड में अच्छे तरीके से सक्सेस हासिल कर सकते हैं, किस तरीके से आपको कोर्स के साथ साथ ही अपने लिए जो है जॉब अपॉर्चुनिटीज को तलाशना है, internship को कैसे प्रोसेस करना है, किस तरीके से प्रॉपर सही तरीका होगा कि जस्ट कोर्स को कंप्लीट करते ही आपके हाथ में जॉब हो। अगर आप इस पर्टिकुलर प्रोसेस को फॉलो करते हैं जो कि इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं, तो डेफिनेटली WebDevelopment के कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आपके हाथ में जॉब होगी। नमस्कार दोस्तों, मैं Surendra gusain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल DOTNET Institute में। और आज के इस वीडियोस में एक बहुत ही वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन खास तौर से WebDevelopment के कोर्स को करने वाले जो लोग अपना करियर WebDevelopment फील्ड्स में बनाना चाहते हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन करियर ऑप्शन है। इस वक्त computer की फील्ड में बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज है और WebDevelopment एक ऐसा करियर है जो कभी भी खत्म होने वाला नहीं है, क्योंकि डिजिटल वर्ल्ड में, वेब वर्ल्ड में आपको जो है वेब प्रोडक्ट की ज़रूरत हमेशा से पड़ती रहेगी और वेब प्रोडक्ट्स अगर आपको बनाने हैं तो उन सभी को बनाने के लिए WebDevelopment एग्जीक्यूटिव्स का सबसे बड़ा रोल होता है। तो कैसे WebDevelopment के साथ में क्या चीज़ करनी चाहिए कि आपको कोर्स को कंप्लीट करते ही आपके हाथ में जॉब हो, इसकी पूरी डिटेल्स के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना है और इन चीज़ों को फॉलो करना है ताकि आप भी अपने WebDevelopment के कोर्स को कंप्लीट करने के बाद जॉब आसानी से ले सको। जी हाँ, कोर्सेज हम कोई भी चुने लेकिन उनको प्रॉपर तरीके से प्लानिंग के साथ में अगर हम उनको करें तो हमें उन कोर्सेज में अच्छी सक्सेस मिलती है। लेकिन अक्सर बहुत सारे स्टूडेंट्स कोर्सेज चुनते हैं लेकिन अपना 100% डेडिकेशन या अपना 100% एफर्ट उस चीज़ में लगाते ही नहीं हैं और इसकी वजह से लास्ट में वो फेल हो जाते हैं और उसके बाद वो पूरा दोष कोर्स के ऊपर डालते हैं कि इसमें कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, कोर्स बेकार है, करियर अपॉर्चुनिटी कुछ नहीं है। लेकिन वो ये नहीं देखते कि उन्होंने इस फील्ड में कितनी मेहनत करी कि वो इस चीज़ को अचीव कर सकें। तो जो फेलवर्स होते हैं वही दूसरे के ऊपर ब्लेम डालते हैं, दूसरे के, दूसरे के सर के ऊपर उसका ठीकरा फोड़ते हैं, अपने ऊपर कोई चीज़ नहीं करेंगे कि उन्होंने कितनी मेहनत करी, कितना एफर्ट किया उस चीज़ को पाने के लिए। लेकिन अगर आप किसी एक फील्ड को चुनते हैं और उस फील्ड में पूरा अपना डेडिकेशन, पूरा अपनी मेहनत, सब कुछ अगर आप झोंक दोगे ना, तो आपको उसमें सक्सेस जरूर मिलेगी। ऐसी कोई बात नहीं है कि आपको उसमें सक्सेस नहीं मिलेगी। लेकिन अक्सर बहुत से स्टूडेंट ऐसा नहीं करते हैं। उनमें से जो कुछ करते हैं वो तो अपनी मंजिल को पा लेते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग फिर इधर-उधर दूसरी फील्ड की ओर भागना शुरू कर देते हैं और वो इसी तरीके से फिर भागते ही रहते हैं, भागते ही रहते हैं। लेकिन आपने ऐसा नहीं करना है।
अगर आपने अपने लिए WebDevelopment फील्ड चुनी है, जो कि बहुत ही बेहतरीन फील्ड है, आप WebDevelopment में अगर अपना करियर बनाते हो तो इस फील्ड में आपके सामने बहुत अच्छी और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है, आपके सामने Work From Home की अपॉर्चुनिटीज़ है, आपके सामने फ्रीलांसिंग की अपॉर्चुनिटीज़ है और आपके सामने जॉब्स भी जस्ट कोर्स को कंप्लीट करते ही आपके सामने जॉब्स अवेलेबल है अगर आप अपना पैटर्न प्रॉपर तरीके से मेंटेन करके चलते हो, जो कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। इस तरीके से अगर आप चलोगे तो डेफिनेटली आपको जॉब्स मिलेगी। तो उसमें से जो पहला पॉइंट है जो आपने करना है वो आपको करना है start making project with your courses. जी हाँ, WebDevelopment में आपको खास तौर से वेबसाइट प्रोजेक्ट्स बनाने होते हैं। वेबसाइट आपने देखा होगा इंटरनेट पे जितनी भी आज की डेट में वेबसाइट हैं वो कहीं ना कहीं WebDevelopment, वेब डिजाइनिंग के जरिए ही बनी हैं और जिन लोगों को वेब डिजाइनिंग और WebDevelopment आता है उन्हीं लोगों ने उन वेबसाइट्स को बनाया है। इंटरनेट में वेबसाइट कभी खत्म नहीं होगी और वेबसाइट बढ़ती रहेंगी, बिजनेसेस नए आते रहेंगे, सर्विसेज आती रहेंगी और उसमें WebDevelopment और वेब डिजाइनिंग एग्जीक्यूटिव्स की डिमांड्स हर वक्त फील्ड में रहेगी रहेगी। तो आपने फील्ड बहुत अच्छी चुनी है, आपने कोर्स बहुत अच्छा चुना है, लेकिन सही तरीके से इस फील्ड में काम अगर करोगे, पढ़ाई अगर करोगे तो तभी आप इसमें अच्छा मुकाम हासिल कर पाओगे। और अगर आप जस्ट एक फॉर्मेलिटी के लिए कोर्स को कर रहे हो, पेरेंट्स ने बोला चलो ये फील्ड कर लो और आप बस कोर्स को पूरा करने के बारे में सोच रहे हो, तो कुछ नहीं मिलेगा। मैं फैक्ट आपको बता रहा हूं, कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप कोर्स के साथ साथ में आप जस्ट जो आप WebDevelopment का कोर्स कर रहे हो तो उसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टार्ट मेकिंग प्रोजेक्ट्स। आपको जो कुछ भी WebDevelopment के अंदर सिखाया जा रहा है आप उनके अकॉर्डिंग प्रोजेक्ट बनाते जाइए। आप जस्ट वेबसाइट क्रिएट करते जाइए, वेबसाइट को कंप्लीट बनाइए। सर्विस वेबसाइट बना रहे हो, ब्लॉगिंग वेबसाइट बना रहे हो, या प्रोडक्ट वेबसाइट बना रहे हो, या आप किसी की ई कॉमर्स वेबसाइट बना रहे हो, जो भी वेबसाइट्स आप बना रहे हो उस वेबसाइट के कंप्लीशन पूरे प्रोजेक्ट को हिसाब से आप बनाते रहिए और अपने एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के रूप में अपने computer में, अपनी लोकल मशीन में एक फोल्डर के अंदर उन सबको इकट्ठा करते रहिए। जैसे जितने ज़्यादा प्रोजेक्ट आप कंप्लीट करोगे तो एंड ऑफ द कोर्स में जब आप कोर्स के बाद किसी के पास जॉब के लिए जाओगे तो यही प्रोजेक्ट दिखा के आपको आसानी से जॉब मिलेगी। जी हाँ, यही प्रोजेक्ट आप उनको दिखाइए जिस कंपनी में आप अपने इंटरव्यूज के लिए गए हो, तो उन्होंने आपसे क्या करवाना है, काम ही तो करवाना है। लेकिन आपने काम कितने अच्छे तरीके से किया है वो सारा कुछ आपके प्रोजेक्ट बोलेंगे। अगर आपने प्रोजेक्ट अच्छे बनाए हैं, उन प्रोजेक्ट को देख के उनको लग रहा है कि हाँ ये बच्चा मेहनती है, ये कर सकता है, इसके साथ हमें कितनी मेहनत करनी पड़ेगी, वो आपके प्रोजेक्ट बताएंगे। तो आपने अगर अच्छे प्रोजेक्ट बनाए हैं तो आपको जॉब पाने में यही प्रोजेक्ट सबसे ज्यादा हेल्प करने वाले हैं एंड ऑफ द कोर्स के बाद जब आप किसी भी कंपनी में फर्स्ट जॉब इंटरव्यू के लिए जाओगे। तो प्रोजेक्ट बनाना शुरू कीजिए। नंबर टू जो आपने करना है वो जस्ट पार्ट टाइम वर्कआउट, किसी भी कंपनी के लिए या किसी भी सर्विस के लिए जस्ट आप चेकआउट कीजिए कि किस, किन लोगों को वेबसाइट की ज़रूरत है, किन लोगों के पास में अभी उनके बिजनेस ऑफलाइन चल रहे हैं लेकिन उनके बिजनेस ऑनलाइन नहीं है। अगर आप थोड़ा इंटरनेट में भी इसकी आर एन डी करेंगे तो बहुत सारे सोर्सेज आपको नेट के जरिए भी मिलेंगे। आप लोकल मार्केट को भी अगर आप विजिट करेंगे तो देखिए कि आपके आसपास में कौन से ऐसे लोग हैं जिनके ऑफलाइन बिजनेस तो बहुत अच्छे हैं लेकिन अभी तक उन्होंने इंटरनेट के ऊपर अपने इस बिजनेस को लेकर नहीं गए। तो आपको जाके थोड़ा स्मार्ट होना पड़ेगा, अपनी हेजिटेशन, अपना डर, घबराहट, ये सब छोड़नी पड़ेगी। अगर आप एक अच्छे तरीके से इन चीज़ों को करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बिल्ड होगा और आप जिन लोगों से मिलोगे उनको कन्विंस करोगे कि अभी तक आपका बिजनेस ऑफलाइन बहुत अच्छा कर रहा है लेकिन ऑनलाइन तो है ही नहीं, और आजकल सब कुछ तो ऑनलाइन है और आने वाले टाइम पे और भी ज़्यादा होगा, हो सकता है ऑफलाइन चीज़ें बिल्कुल बंद हो जाएं। तो आप उनको अगर कन्विंस करेंगे और उनके बिजनेस को ऑनलाइन लाइन में हेल्प लाने में हेल्प करेंगे, उनके लिए एक वेबसाइट बनाएंगे जो कि बहुत कम चार्जेस में आप उनको बना सकते हो। स्टार्टिंग में आपने ये नहीं देखना है कि पैसे के ऊपर फोकस करना है, स्टार्टिंग में आपको फोकस करना है लर्निंग के ऊपर। जितना ज़्यादा आप लर्निंग के ऊपर फोकस करोगे उतना ज़्यादा फ्यूचर में आप पैसे को बना पाओगे। अभी आपको पैसे के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है। तो करना क्या है दूसरे में, आपको जस्ट उन लोगों के लिए भी प्रोजेक्ट बनाने शुरू करने हैं जिन लोगों के बिजनेस अभी ऑफलाइन है। ऐसे क्लाइंट्स को ढूंढना है, लोकल एरिया में देखिए या इंटरनेट पे देखिए कौन लोग आपसे वेबसाइट बनाना चाहते हैं, किन लोगों के लिए आप फ्री में वेबसाइट बना सकते हो। स्टार्टिंग में फ्री में बना दीजिए। जी हाँ, फ्री में अगर आप बनाएंगे तो उन्हीं ने आगे आगे चल के वही लोग आपको जो है काम जरूर दिला सकते हैं। तो इस तरीके से आपको प्रोजेक्ट के साथ साथ में लाइव प्रोजेक्ट मतलब लोगों के लिए आप प्रोजेक्ट बनाना शुरू कीजिए। नंबर थर्ड जो आपने करना है लास्ट में वो है internship. जी हाँ, जैसे ही आपका कोर्स कंप्लीट होता है आपको करनी है internship. किसी भी कंपनी में आप जो है internship के लिए फोकस कीजिए। आप पहले ये देखिए कि अगर आपका कोर्स छह महीने का था, साल भर का था, तो उसके दौरान आपने कितने प्रोजेक्ट कंप्लीट किए और आपके उसके दौरान आपने कितने लोगों के लिए वेबसाइट बनाई है। तो ये भी डिपेंड करता है आपके internship के ऊपर कि आपको internship की जरूरत है भी या नहीं। हो सकता है अगर आपने अपने कोर्स के दौरान बहुत अच्छे प्रोजेक्ट बनाए और बहुत अच्छे लोगों के लिए आपने लोगों के लिए वेबसाइट भी बना दी है, तो वो आपका पूरा एक तरीके से internship प्रोसेस भी हो चुका है। अब आप उन्हीं प्रोजेक्टों के बल पे, उन्हीं क्लाइंटों के बल पे आप किसी भी कंपनी में जॉब्स के लिए जा सकते हैं। अपना एक अच्छा सा सीवी बनाइए, उन सभी प्रोजेक्ट को अपने उस सीवी में ऐड ऑन कीजिए, उन सभी क्लाइंटों को अपने उस सीवी में बताइए और जाइए अपने पहले जॉब इंटरव्यूज के लिए, जहां पे कि आपको बिना internship की भी आपको जॉब मिल सकती है। लेकिन अगर आपने कोर्स के दौरान ऐसा नहीं किया तो फिर आपको कोर्स को कंप्लीट करने के बाद internship जरूर करना होगा। तो तीसरा पॉइंट है आपके लिए internship का। तो इस तरीके से स्टूडेंट अगर आप कोई भी कोर्स करते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बताया web development course के बारे में कि अगर आप web development course कर रहे हो तो web development course को किस तरीके से आपको अपने कोर्सेज के साथ साथ ही कौन-कौन से स्टेप फॉलो करने जिससे कि end of the course complete होते ही आपके सामने जॉब अवेलेबल हो।
तो ये तीनों प्रोसेस अगर आप अच्छे से करते हैं तो definitely end of the course में आपके लिए जॉब आपके सामने अवेलेबल होगी। तो इस तरीके से आप WebDevelopment के जरिए पा सकते हैं बहुत अच्छी जॉब्स। अगर आप करना चाहते हैं WebDevelopment का कोर्स तो ये कोर्स हम आपके लिए लेके आते हैं हमारे DOTNET Institute में। ऑफलाइन और ऑनलाइन आपके लिए दोनों मोड्स में कोर्स अवेलेबल है। आप अगर अपना करियर WebDevelopment फील्ड में बनाना चाहते हैं तो इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्लेटफॉर्म से। ऑनलाइन अगर आप घर से ही करना चाहते हो तो हमारी Mobile App का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लिंक पे जाएं, डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करें, ऐप को डाउनलोड करें और ऐप के स्टोर सेक्शन में आपको मिलेगा professional diploma in web development का कोर्स, जिसको आप घर से ही ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट ट्रेनिंग घर पे ही लेके इसके पूरे प्रोजेक्ट को घर पे ही बना के आप जॉब्स के लिए तैयार हो सकते हैं। और आप अगर अच्छी मेहनत करते हैं तो internship भी हम आपको दिलाने में पूरी पूरी मदद डॉट नेट के जरिए करते हैं। तो I hope students आपको कोर्स के बारे में अच्छी जानकारी मिली होगी, आपको मजा आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड कमेंट जरूर कीजिएगा और अगर आप चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।